लंपी वायरस के चलते खंडवा जिले में अब तक आठ गायों की मौत हो चुकी है। यहां पशुपालन विभाग के समिति संसाधनों के साथ स्थानीय गौ सेवक और किसान भी स्वयं एहतियात बरत रहे हैं। वहीं प्रदेश के पशुपालन मंत्री प्रेम सिंह पटेल को लंपी वायरस के प्रदेश में कितने मामले हैं, यह जानकारी तक नहीं है। इसी तरह गौशाला संचालक और पशुपालक टीके के इंतजार में दर दर भटकने को मजबूर है। इसी पर देखिए हमारी यह खास रिपोर्ट। खंडवा में आज मध्य प्रदेश के पशुपालन विभाग के मंत्री प्रेम सिंह पटेल पहुंचे थे, जहां उन्होंने दादाजी धुनी वाले मंदिर में दर्शन के बाद मीडिया से चर्चा की। लंपी वायरस को लेकर मंत्री जी और उनका विभाग कितना गंभीर है, उनके दिए जवाब से आप समझ सकते हैं। पशुपालन मंत्री से पत्रकारों ने लगातार चार से अधिक बार प्रदेश के लंपी वायरस से ग्रसित पशुओं के आंकड़ों की जानकारी मांगी, पर मंत्री को अपने ही विभाग के आंकड़े नहीं मालूम थे, तो वो गोलमाल जवाब देते हुए नजर आए।
देखो, जिस प्रकार से शुरुआत हुआ है, हम मध्य प्रदेश में पहले भी नंबर एक पे थे और आज भी हम लोग जिन जिन कर्मचारी नहीं काम करेंगे उनको हम दंडित भी करेंगे और किया भी है। देखो, एक दो जगह हमारे कर्मचारी जिन्होंने ढील किया है उसके ऊपर हम लोगों ने कार्रवाई की है और अभी भी इस प्रकार से कोई काम नहीं करेगा उसके ऊपर हम लोग कार्रवाई करेंगे। कोई जगह नहीं, अभी तो आते हैं उसको हम लोग समाधान करते हैं। देखो, व्यवस्था हम लोगों ने सब जगह किए की है। अगर इस प्रकार से जो आप बता रहे ये बात आएगी तो उसके ऊपर हम लोग कार्रवाई करेंगे।
लंपी वायरस का ज्यादा असर पंधाना विकासखंड में देखा जा रहा है। यहां अभी तक सात गायों की मौत हो चुकी है। खालवा विकास खंड में भी इस वायरस से एक गाय की मौत हुई है। लगभग एक माह पूर्व से पशुपालन विभाग ने यहां के दस पशुओं के सैंपल लेबोरेटरी भेजे थे, लेकिन मंत्री जी को मामलों की जानकारी नहीं होना एक बड़ा विषय है। Bureau report, MP news, Khandwa.
जितना अपने स्तर पर बनता था गौशाला का, हमने गौशाला को सुरक्षित करने का प्रयास किया है। मैं अभी दो रोज पहले ही एक लेटर भी दिया है, ऐसा मालूम पड़ा था कि भाई कोई टीके आए हुए हैं, तो टीके उनका कहना है कि अभी उन्हीं को लग रहे हैं जिनको बीमारी है। तो मतलब भाई ऐसे टीके हमारी गौशालाओं पे गायों को लग जाए कि बीमारी हो ही नहीं। तो ये लेटर भी हमने गौशाला के लेटर पैड पे दिया है, इसकी भी हमने डिमांड करी है। बोले जैसे ही उपलब्ध हो जाएगा हम आपको देंगे, ऐसा हमको आश्वासन मिला है।
मंत्री जी तो लंपी वायरस के मामलों जैसे सवाल पर गोलमाल जवाब देते हुए नजर आ रहे हैं। ऐसे में यहां गौ पालकों और गौशाला संचालकों की मांग है कि सभी गौवंश को टीके लगाए जाएं, जिससे वह इस बीमारी से बच सकें।